Welcome back students और आज की इस वीडियो में बच्चों डिस्कस करेंगे worksheet number 48 for class ninth और विषय क्या है? विज्ञान शिक्षा निदेशालय की तरफ से 23 october 2020 के लिए ये worksheet आपकी शेड्यूल की गई है। और इस worksheet में हम उत्तक के बारे में ही पढ़ेंगे, जो हमारा जो चैप्टर है वो कंटिन्यू है। और टॉपिक क्या रहेगा? जटिल स्थायी उत्तक, उसमें हम जाइलम के बारे में पढ़ेंगे। लास्ट worksheet में हमने संरक्षी उत्तक के बारे में पढ़ा, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे कि जटिल स्थायी उत्तक क्या होते हैं। जिज्ञासा दीदी, सरल स्थायी उत्तक के बारे में तो हमने जान लिया, ये जटिल स्थायी उत्तक क्या होते हैं और इनके पादपों में क्या कार्य होता है। ज्ञान, जैसा कि हम जानते हैं कि जटिल स्थायी उत्तक एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। सो स्टूडेंट्स, हमने जाना कि जो सरल स्थायी उत्तक होते हैं वो एक ही प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, जैसे हमने पढ़ा था पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। लेकिन जो जटिल स्थायी उत्तक होते हैं वो एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। ये सभी कोशिकाएं मिलकर एक इकाई की तरह एक विशिष्ट कार्य को पूरा करती हैं। जटिल स्थायी उत्तक कितने प्रकार के होंगे? जटिल स्थायी उत्तक दो प्रकार के होते हैं, एक क्या है जाइलम और दूसरा क्या होता है फ्लोएम। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है ये, आप इसको याद रखेंगे, जाइलम और फ्लोएम दो प्रकार के हो गए जटिल स्थायी उत्तक। सरल स्थायी उत्तक हो गए तीन प्रकार के, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। जटिल स्थायी उत्तक दो प्रकार के, जाइलम उत्तक, फ्लोएम उत्तक। सरल स्थायी उत्तक में एक ही प्रकार की कोशिकाएं हैं, जटिल स्थायी उत्तक में एक से ज्यादा जो है प्रकार की कोशिकाएं हैं। अब देखिए, यह दोनों उत्तक पादपों में जल, खनिज और भोजन का संवहन करते हैं। तो जाइलम जो है वो जल और खनिज का संवहन करता है और फ्लोएम जो है वो भोजन को जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजता है। और भोजन बनता कहाँ पे है? पत्तियों में। तो फ्लोएम पत्तियों से भोजन लेकर सारे जो भाग हैं पौधे के वहां तक भेजता है। और जाइलम, जाइलम क्या करेगा? जो जल और खनिज है वो जड़ों से लेकर और सारे जो पौधा है उसके भाग तक भेजता है। इसलिए इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें संवहन उत्तक कहते हैं। पादपों में यह उत्तक सामान्य तौर पर साथ-साथ स्थित होते हैं, जिसे संवहन बंडल कहते हैं। ठीक है, अब देखिए, जटिल स्थायी उत्तक बड़े पौधों की एक विशेषता है, यानी जो बहुत बड़े-बड़े पौधे होते हैं उनमें संवहन जो है वो विसरण के माध्यम से नहीं हो सकता, ना तो जल का, ना ही खनिज का, ना ही भोजन का। इसलिए उन पौधों में इनकी ज़्यादा विशेष महत्व है। अब हम पढ़ेंगे जाइलम के बारे में। तो जाइलम की देखिए संरचना, जाइलम ऊतक पौधे का काष्ठीय भाग है और यह चार तरह की कोशिकाओं से मिलकर बना है। अब चार तरह की कोशिकाएं हैं इसके अंदर, कौन सी कौन सी हैं चार तरह की? पहली है जाइलम ट्रेकीड। जाइलम ट्रेकीड को क्या कहा जाता है? वाहिनिका। दूसरी है वाहिका, जाइलम पैरेन्काइमा और जाइलम फाइबर। तो बच्चे याद रखेंगे वाहिनिका, वाहिका, जाइलम पैरेन्काइमा और जाइलम फाइबर। अब देखिए जाइलम पैरेन्काइमा के अलावा अन्य परिपक्व जाइलम कोशिकाएं मृत हो जाती हैं, यानी जब ये कोशिकाएं मैच्योर होती हैं तो केवल जाइलम पैरेन्काइमा ही सजीव रहती है, बाकी सारी कैसी हो जाती हैं, वो मृत हो जाती हैं। तो आपको याद रखना है कि परिपक्व के बाद जाइलम ट्रैकीड यानी वाहिनिका, वाहिका और जाइलम फाइबर ये मृत हो जाएंगी, केवल जाइलम पैरेन्काइमा जो है वो क्या रहेगी, वो जीवित कोशिका रहती है। वाहिनिका और वाहिका की कोशिका भित्ति मोटी होती है। आप देख रहे हो ये क्या है, वाहिनिका है। यहाँ डायग्राम में आपको कोशिकाएं दिखाई गई हैं। तो ये जो है ये क्या है, फाइबर है, ये वाहिनिका है, आप देख रहे हो इसकी कोशिका भित्ति मोटी है। इसी तरह वाहिका की जो भी आउटर की ये जो परत है कोशिका भित्ति, ये भी कैसी है, मोटी है। और ये क्या है, जाइलम पैरेन्काइमा। तो इनकी जो कोशिका भित्ति है यह मोटी होती है और ये दोनों नलिकाकार संरचनाएं हैं, नली के आकार की। तो आप देख पा रहे हो ये दोनों कैसी संरचनाएं हैं, नली के आकार की संरचनाएं हैं। अब इनके कार्य क्या हैं? जाइलम ऊतक में वाहिका व वाहिनिका जड़ से पौधे के विभिन्न भागों तक खनिज तथा जल का ऊर्ध्वाधर संवहन करते हैं। यानी कार्य जो है बेटा इसका क्या है कि जो ये पौधे के विभिन्न भागों तक, मैंने आपको बताया कि जल पौधे को कहाँ से मिलता है, जड़ों से मिलता है। तो ये जो जाइलम क्या करेगा, ये जल और खनिज को ऊर्ध्वाधर संवहन करते हैं, यानी एक ही दिशा में, एक ही दिशा में ये जल और खनिज का संवहन करते हैं, जड़ से लेकर बाकी जो है भागों तक ये जाता है। ठीक है, तो इसलिए ये एक ही दिशा में संवहन करेगा। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, जाइलम फाइबर स्क्लेरेन्काइमा के बने होते हैं। जो जाइलम फाइबर हैं वो किसके बने हैं, स्क्लेरेन्काइमा के, और यह पौधे को दृढ़ता प्रदान करता है। पौधा दृढ़ होता है, सख्त होता है, तो यही पौधे को जाइलम फाइबर जो है वो दृढ़ता प्रदान करते हैं। जाइलम पैरेन्काइमा भोजन संग्रह और पार्श्वीय संवहन में मदद करते हैं। तो बच्चों जो जाइलम पैरेन्काइमा है, हमने पहले भी पढ़ा है कि पैरेन्काइमा का कार्य क्या होता है। पैरेन्काइमा का कार्य, मुख्य कार्य जो है वो भंडारण करना होता है। तो यहाँ पर भी वही है कि जो जाइलम पैरेन्काइमा है उसका कार्य क्या है, मेन भोजन का संग्रह करना और पार्श्वीय संवहन में मदद करता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। फर्स्ट क्या है, जटिल स्थायी ऊतक क्या होते हैं, इनके नाम लिखिए। तो हमने अभी ऊपर किया जटिल स्थायी ऊतक क्या होते हैं, तो यहाँ से आप इसका आंसर लिखेंगे। जटिल स्थायी ऊतक एक ही प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं और यह सभी कोशिकाएं मिलकर एक इकाई की तरह विशिष्ट कार्य को पूरा करती हैं। जटिल स्थायी ऊतक दो प्रकार के होते हैं, जाइलम ऊतक और फ्लोएम ऊतक। तो यहाँ तक इसका आप आंसर लिखेंगे, क्वेश्चन वन का ये उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू क्या है, संवहन ऊतक और संवहन बंडल क्या होते हैं। तो दोनों ही यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ पर यहाँ पर आप लिखेंगे कि जाइलम और फ्लोएम ऊतक, यानी यह दोनों ऊतक, दोनों की जगह आप लिख देंगे जाइलम और फ्लोएम ऊतक पादपों में खनिज और भोजन का संवहन करते हैं, इसलिए इन्हें संवहन ऊतक कहते हैं। और पादपों में यह ऊतक सामान्य तौर पर साथ साथ स्थित होते हैं, जिसे क्या कहा जाता है, संवहन बंडल कहा जाता है। यानी जाइलम और फ्लोएम, ठीक है, जाइलम और फ्लोएम दोनों को एक साथ क्या कहा जाता है, दोनों को एक साथ जो है संवहन बंडल कहा जाता है। ये साथ साथ उपस्थित होते हैं। आप देख सकते हो ये एक जो है काट दिखाई गई है जिसके अंदर ये जाइलम है तो ये फ्लोएम है, तो ये साथ साथ होते हैं, ठीक है, और जिसके कारण दोनों को जो है क्या कहा जाएगा, दोनों को संवहन बंडल कहते हैं। और एक अकेले को क्या कहेंगे, अलग अलग इनको क्या कहते हैं, ये संवहन ऊतक हैं, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जाइलम ऊतक के चार भागों के नाम और उनके कार्य लिखिए। तो चार भागों के नाम जो है ये चार तरह की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। चार भागों के नाम ये दिए गए हैं, यहाँ से यहाँ तक आप इनके नाम लिखेंगे और इनके जो कार्य हैं, कार्य यहाँ पर आपको दिए गए हैं, तो वन बाय वन आप इनके कार्य लिख देंगे। एज it is जो है बेटा ये आंसर रहेगा। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर हो जाएगा। पहले नाम लिखेंगे फिर इसके कार्य लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जाइलम की कौन सी कोशिका जीवित होती है? सभी बच्चे जानते हैं, मैंने अभी आपको बताया कि जाइलम की कौन सी कोशिका परिपक्व होने पर जीवित रहती है, जाइलम पैरेन्काइमा। तो जाइलम पैरेन्काइमा के अलावा अन्य परिपक्व जाइलम कोशिकाएं मृत हो जाती हैं, तो जाइलम पैरेन्काइमा। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन फोर का आंसर। तो ये थी बेटा आपकी आज की WRKSHEET. I hope बेटा आपको ये WRKSHEET क्लियर है, काफ़ी इजी WRKSHEET है ये, ठीक है, और बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से आपको इसमें समझाया गया है। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and thanks for watching. Have a nice day.